फ्रेंड, बहुत भाई लोग हैं जो कि एक डीजे सेटअप खरीदना चाहते हैं, लेकिन उनको ये आइडिया नहीं है कि कौन सा स्पीकर लें, कौन सा हम बॉक्स बनवाएं, कौन सा एम्पलीफायर और कौन सा जनरेटर खरीदें, ताकि फ्रेंड जो डीजे सेटअप का रिजल्ट है वो हमें अच्छा मिल सके। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, जिसमें कि फ्रेंड मैंने चार टॉप को ऐड किया है और जो है इसमें ए टू जेड मैंने जानकारी दिया है कि कौन सा स्पीकर हम लोग लगाएंगे, कौन सा एम्पलीफायर मिक्सर स्टेबलाइजर होगा और साथ में हम एक जनरेटर भी ऐड किया है और सभी का प्राइस हम इस वीडियो में बताने वाले हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं फ्रेंड यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कर दीजिए फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड बिना लेट किए हुए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग यहाँ देख रहे हैं चार टॉप है जो कि JBL मॉडल में है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग टॉप के बारे में ही बात करते हैं। एक टॉप का हम लोग फुल फिटिंग प्राइस जानते हैं और उसके बाद जो है फ्रेंड हम लोग चार टॉप का प्राइस कैलकुलेट कर लेंगे। तो फ्रेंड यहाँ आप देख पा रहे हैं कि एक टॉप को रेडी करने में हमें सामान क्या क्या लग जा रहा है। तो फ्रेंड एक टॉप को रेडी करने में हमें एक कैबिनेट, दो स्पीकर और एक एच एफ सेट लगेगा, यानी कि फ्रेंड डबल पंद्रह का टॉप है। तो चलिए एक एक करके हम लोग प्राइस जानते हैं। तो फ्रेंड यहाँ कैबिनेट की हम बात करें तो सबसे पहले हम लोगों को कैबिनेट लेना है जो कि JBL मॉडल में होगा, ये JBL SRX 725 मॉडल में। तो फ्रेंड इस प्रकार का एक कैबिनेट लेना है और जिसका प्राइस हम बात करें तो फ्रेंड इसका जो प्राइस है वो अभी मार्केट में 7000 चल रहा है। यदि आप अच्छा क्वालिटी का लेते हैं तो 7000 लग ही जाएगा फ्रेंड। तो फ्रेंड ये हो गया कैबिनेट। अब हम बात करते हैं कैबिनेट में लगने वाले स्पीकर और HF की। तो सबसे पहले हम स्पीकर की बात करेंगे फ्रेंड। तो यहाँ जो है हमें एक टॉप को रेडी करने के लिए दो स्पीकर लग जा रहा है। तो दो स्पीकर का प्राइस हम लोग यहाँ जानते हैं फ्रेंड। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि फ्रेंड जो स्पीकर मैंने यहाँ ऐड किया है वो ऑडियो टोन कंपनी का ऐड किया है, जो कि 15 इंच में 600 वाट का स्पीकर होगा फ्रेंड। तो फ्रेंड 15 इंच में 600 वाट का ऑडियो टोन का जो स्पीकर है बहुत ही अच्छा स्पीकर है फ्रेंड, जिसमें कि आपको भरपूर मात्रा में बैस और मिड मिलेगा फ्रेंड। तो यहाँ इस स्पीकर के बारे में हम ज़्यादा बात करें तो इस स्पीकर के अंदर 4 इंच का वॉइस कॉइल देखने को मिलता है फ्रेंड, जो कि इन आउट वाइंडिंग के साथ होता है। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको इस स्पीकर के थ्रू से देखने को मिलेगा। और फ्रेंड आपको बता दें कि ये स्पीकर जलने का चांस भी बहुत कम रहता है फ्रेंड, क्योंकि in out winding voice coil है फ्रेंड। तो फ्रेंड इसलिए मैंने इस वाले स्पीकर को अपने टॉप में ऐड किया है। तो फ्रेंड इस वाले स्पीकर की अब हम प्राइस की बात करें तो एक स्पीकर का जो अभी प्राइस चल रहा है फ्रेंड वो हमारे मार्केट में 7800 चल रहा है और यहाँ हमें एक टॉप में दो स्पीकर लग जा रहा है। तो यहाँ 7800 प्लस 7800, यहाँ जो है फ्रेंड आप यहाँ देख रहे हैं 15600 निकल के आ रहा है, जो कि दो स्पीकर का प्राइस हो गया है फ्रेंड। तो अभी तक हम लोगों ने कैबिनेट का प्राइस जान लिया, स्पीकर का प्राइस जान लिया। अब हम लोग बात करते हैं एच एफ सेट के प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड यहाँ जो मैंने एच एफ सेट ऐड किया है इस वाले टॉप के अंदर वो है ऑडियोटोन कंपनी का ही, जो कि 120 वाट का एच एफ है फ्रेंड।
और इसके हम प्राइस की बात करें तो फ्रेंड तीन हज़ार आपको एच एफ़ का प्राइस लग जाएगा, प्लस में एक हज़ार के अंदर आपको जो है हाइज जो इसका फ्लेयर होता है और इसका नेटवर्क किट जो कि एस एन एस का आप लेंगे तो वो छः सौ से साढ़े छः सौ के बीच में आ जाएगा। यानी कि टोटल फ्रेंड तीन हज़ार प्लस एक हज़ार, चार हज़ार जो है एक एच एफ़ सेट का पड़ जाएगा फ्रेंड। तो आप लोग यहाँ देख रहे हैं फ्रेंड कि ये टोटल कंप्लीट हो गया एक टॉप, जिसमें कि फ्रेंड कैबिनेट का प्राइस हम लोगों ने जान लिया, दो स्पीकर का प्राइस जान लिया और एक एच एफ़ सेट का प्राइस जान लिया। तो चलिए फ्रेंड अब कैलकुलेट कर लेते हैं कि ये एक टॉप को बनाने में हमें टोटल कितना प्राइस लग जा रहा है। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग यहाँ देख रहे हैं कि एक टॉप को रेडी करने में हमें कैबिनेट का प्राइस सात हज़ार लग जा रहा है, स्पीकर का प्राइस हमें पंद्रह हज़ार छः सौ लग जा रहा है और एक एच एफ़ सेट का प्राइस हमें चार हज़ार लग जा रहा है। तो फ्रेंड यदि आप इसे टोटल कैलकुलेट करेंगे तो ये निकल के आएगा छब्बीस हज़ार छः सौ, जो कि फ्रेंड एक टॉप का प्राइस हुआ, जो कि डबल पंद्रह का एक टॉप होगा। तो यहाँ इस सेटअप में हम लोगों ने चार टॉप को ऐड किया है, तो चार टॉप का प्राइस हम लोग जान लेते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड आप लोग यहाँ स्क्रीन पे देख रहे हैं कि एक टॉप का प्राइस छब्बीस हज़ार छः सौ लग जा रहा है और हमें इस प्रकार का चार टॉप बनवाना है, तो चार टॉप का प्राइस आप लोग यहाँ कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि एक लाख छः हज़ार चार सौ निकल के आएगा फ्रेंड, जो कि चार टॉप का प्राइस हुआ। तो फ्रेंड चार टॉप ये हुआ जो कि तेरह सौ बीस वाट का हो जाएगा एक टॉप, यानी कि फ्रेंड छः छः सौ वाट का स्पीकर और एक सौ बीस वाट का एच एफ, टोटल तेरह सौ बीस वाट का ये एक टॉप बनेगा और टोटल ये चार टॉप है यहाँ फ्रेंड। अब हम चार टॉप के लिए एम्पलीफायर की बात करें तो फ्रेंड यहाँ आपको बता दें कि यदि आप एक ही एम्पलीफायर से चारों टॉप को बजाना चाहते हैं फ्रेंड, तो आपको कम से कम पाँच हज़ार वाट का एम्पलीफायर लेना चाहिए या फिर छः हज़ार वाट का। फ्रेंड पाँच हज़ार वाट का एम्पलीफायर में भी आराम से बजेगा टू ओम पे, कोई दिक्कत नहीं है। और यदि आप इसी जगह पे छः हज़ार वाट का एम्पलीफायर ले लेते हैं तो फिर ज़्यादा बेटर रिजल्ट आपको अपने टॉप से सुनने को मिलेगा फ्रेंड, क्योंकि फ्रेंड छः हज़ार वाट का जो एम्पलीफायर है उसमें कुछ हेडरूम भी बचेगा, इसके लोड के हिसाब से टू ओम पे भी आप चलाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है और उसमें हेडरूम बचेगा तो आपको जो है अच्छा क्वालिटी का साउंड मिलेगा फ्रेंड। पाँच हज़ार वाट का एम्पलीफायर थोड़ा सा कम पड़ता है लेकिन फिर भी चलता है फ्रेंड। बहुत भाई लोग चार हज़ार वाट के एम्पलीफायर पे भी इस प्रकार का सेटअप चलाता है। तो यहाँ जो बेस्ट रिजल्ट होगा फ्रेंड वो होगा छः हज़ार वाट एम्पलीफायर में, लेकिन आप पाँच हज़ार वाट से भी काम चला सकते हैं। एम्पलीफायर की बात करें तो फ्रेंड यहाँ मैंने दो एम्पलीफायर ऐड किया है, आप इन दोनों में से कोई एक ले सकते हैं फ्रेंड। यदि आपके पास बजट कम है फ्रेंड तो आप यहाँ एस पी बी फाइव के ले सकते हैं, जो कि स्ट्रेंजर का पाँच हज़ार वाट का एम्पलीफायर है, जो टू ओम पे रन करता है फ्रेंड, और बयालीस हज़ार इसका प्राइस है फ्रेंड। बाकी बात हम बात करें आहूजा के बारे में तो फ्रेंड आहूजा का जो एल एक्स छः हज़ार एम्पलीफायर है ये बहुत मस्त एम्पलीफायर है, और इसके प्राइस की हम बात करें फ्रेंड तो इसका जो प्राइस है फ्रेंड वो अभी चल रहा है उनसठ हज़ार। फ्रेंड यदि आपके पास बजट है तो आप आहूजा का एल एक्स छः हज़ार ले सकते हैं, बहुत ही मस्त क्वालिटी का साउंड आपको अपने टॉप से सुनने को मिलेगा फ्रेंड। तो चलिए आप अपने हिसाब से एम्पलीफायर चुन सकते हैं फ्रेंड। यहाँ दोनों एम्पलीफायर में आपको एक एक चैनल में दो दो टॉप चलाना है, जैसा आप समझे जो भी एम्पलीफायर ले दोनों में से कोई एक एम्पलीफायर आप ले सकते हैं फ्रेंड। अब हम बात करते हैं फ्रेंड स्टेबलाइजर और मिक्सर की।
तो फ्रेंड यहाँ जो मैंने मिक्सर ऐड किया है फ्रेंड वो है स्ट्रेंजर का एस एम सिक्स, जो कि फ्रेंड एक छः चैनल का मिक्सर आता है और बहुत ही अच्छा मिक्सर है फ्रेंड। डीजे बजाने के लिए काफ़ी अच्छा मिक्सर है और इसके प्राइस की हम बात करें तो इसका प्राइस बहुत ही कम है, यानी कि तीन हज़ार पाँच सौ है फ्रेंड। तीन हज़ार पाँच सौ में बहुत ही अच्छा मिक्सर ये मिल जा रहा है स्ट्रेंजर के तरफ से। बाकी बात हम स्टेबलाइजर की बात करें तो फ्रेंड स्टेबलाइजर आपको एक ले लेना है अच्छा क्वालिटी का, जो कि कम से कम फ्रेंड आपको साढ़े सात के वी का स्टेबलाइजर जरूरी पड़ेगा। फ्रेंड साढ़े सात के वी स्टेबलाइजर की हम प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस आपको लगभग बारह हज़ार पड़ जाएगा फ्रेंड, यदि आप अच्छा क्वालिटी का लेते हैं तो। तो चलिए फ्रेंड ये कंप्लीट हो गया। बात रह गया यहाँ पार लाइट का। तो फ्रेंड आप पार लाइट जो है किसी भी कंपनी का खरीद सकते हैं अपने हिसाब से, अपने बजट के हिसाब से, जो कि आप कम से कम जो है फ्रेंड सात सौ रुपया लगाएंगे तो एक पार लाइट बेसन कंपनी का हो जाएगा फ्रेंड। तो आप अपने हिसाब से पार लाइट ले सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं फ्रेंड यहाँ जनरेटर के बारे में। तो जनरेटर जो है फ्रेंड यहाँ मैंने ऐड किया है एक साढ़े सात के भी अल्टरनेटर वाला, जो कि फ्रेंड होगा विधाता कंपनी की ओर से। फ्रेंड वैसे तो जनरेटर आपको बहुत सारा मार्केट में मिल जाएगा, पचपन हज़ार से जो है फ्रेंड आप ले सकते हैं जनरेटर, जो कि साढ़े सात के भी अल्टरनेटर के साथ मिलेगा। लेकिन फ्रेंड यहाँ मैंने ऐड किया है विधाता कंपनी का जनरेटर, जो कि फ्रेंड बहुत ही मस्त होता है और इसका प्राइस जो है फ्रेंड थोड़ा सा कॉस्टली है, लेकिन जिस प्रकार से इसका प्राइस कॉस्टली है फ्रेंड उस प्रकार से इसका काम भी है। प्राइस की बात करें तो फ्रेंड इसका प्राइस जो है अभी चल रहा है सतहत्तर हज़ार। देखिए आपके मार्केट में हो सके एक दो हज़ार कम हो। तो ये हो गया विधाता जनरेटर का प्राइस। तो चलिए फ्रेंड अब हम लोग बात करते हैं टोटल प्राइस की। ये पूरा टोटल सेटअप रेडी हो गया। अब टोटल सेटअप की प्राइस की हम बात करें तो फ्रेंड यहाँ आप स्क्रीन पे देख रहे हैं चार टॉप का प्राइस आपको एक लाख छः हज़ार चार सौ लग जा रहा है, एक मिक्सर का प्राइस पैंतीस सौ लग रहा है, एक स्टेबलाइजर का प्राइस बारह हज़ार लग रहा है, एक एम्पलीफायर का प्राइस फ्रेंड आपको बयालीस हज़ार लग रहा है और एक जनरेटर का प्राइस आपको सतहत्तर हज़ार लग रहा है। तो फ्रेंड ये टोटल न्यू सेटअप का प्राइस है। अब हम लोग जब इसे कैलकुलेट करते हैं एक साथ तो ये निकल के आ जाता है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ। फ्रेंड ये दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ के अंदर आपको इस प्रकार का एक न्यू सेटअप आपको मिल जाएगा फ्रेंड। तो फ्रेंड आप लोगों ने देखा कि किस प्रकार से मैंने आपको एक एक करके सभी सामान का प्राइस बता दिया है। उम्मीद करता हूं कि फ्रेंड ये वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए फ्रेंड। फ्रेंड यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कर दीजिए फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो में।